कांग्रेस महासचिव priyanka gandhi vadra के साथ उत्तर प्रदेश कांग्रेस के नेताओं की अहम बैठक हुई। ये बैठक राहुल गांधी के दिल्ली स्थित आवास पर करीब डेढ़ घंटे तक चली। बैठक में पार्टी को मजबूत बनाने का एजेंडा सेट किया गया। इस बैठक में यूपी कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू भी शामिल थे। अजय कुमार लल्लू से खास बातचीत की हमारे संवाददाता राहुल डबास ने।
प्रियंका गांधी के साथ उत्तर प्रदेश कांग्रेस नेताओं की बात हुई है। स्ट्रेटजी कमेटी की बैठक की गई। हमारे साथ बात करने के लिए प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार जी हैं। अजय कुमार जी, अगर बात की जाए आज की बैठक की रणनीति किस लिहाज से बनी और 2022 में संगठन के स्तर से कितनी मजबूत हो जाएगी कांग्रेस?
देखिए, निश्चित कांग्रेस पार्टी के संगठन को कैसे मजबूत किया जाए, कैसे प्रभावी बने, आगे हमें छह महीने में क्या काम करने हैं, इन विषयों को लेकर निरंतर चर्चा हुई है। निश्चित मुझे लगता है कि आने वाले दिन में सभी लोगों का एक ही एजेंडा होगा कि कैसे संगठन को प्रभावी बना सकते हैं।
लल्लू जी, दो मौलिक सवाल। पहला तो ये कि 2022 में जब कांग्रेस जाएगी तो क्या अकेले दम पर जाएगी, क्योंकि 2017 से पहले भी हमने खाट सभा देखा था, हमने देखा था शीला दीक्षित को उम्मीदवार बनाया गया, उसके बाद गठबंधन हुआ, पार्टी को फायदा नहीं हुआ। और उपचुनाव के लिए भी क्या कुछ मंथन किया गया?
देखिए, मैं बड़ा स्पष्ट कर दूं, और आदरणीय श्रीमती प्रियंका गांधी जी ने और केंद्रीय नेतृत्व ने बड़ा स्पष्ट कर दिया है कि हम 2022 में अकेले चुनाव लड़ेंगे, कांग्रेस कार्यकर्ताओं के दम पर चुनाव लड़ेंगे।
और उपचुनाव के लिहाज से
उपचुनाव को दृष्टिगत सारे जगहों पर सारे हमारे वरिष्ठ नेतागण, पार्टी संगठन के पदाधिकारीगण और सभी लोगों की अलग-अलग जिम्मेदारियां तय की जा चुकी हैं और निश्चित सभी लोग मिलकर उपचुनाव में मजबूती के साथ पार्टी के प्रत्याशी को जिताने के लिए भरपूर कोशिश करने का काम।
कांग्रेस के कार्यकर्ता ये भी चाहते हैं उत्तर प्रदेश में कि जब 2022 के चुनाव हो तो कांग्रेस का चेहरा प्रियंका गांधी जी हो। आपको क्या लगता है, मुख्यमंत्री के तौर पर भी ऐसी मांग कई बार कार्यकर्ता?
देखिए, आप जानते हैं कांग्रेस पार्टी में कोई इस तरह की रीति नहीं है कि पहले से किसी का चेहरा सामने लाया जाए। ये लोगों के जन भावनाओं के बाद, लोग जनता की आवाज़ के बाद आने वाले समय में केंद्रीय नेतृत्व तय करेगा। हमें चिंता करना।
लल्लू जी, एक अंतिम सवाल, अगले महीने नवंबर में राम मंदिर को लेकर फैसला आने की उम्मीद है, आपको लगता है कि उसके बाद योगी सरकार कानून व्यवस्था की हालत ठीक तरीके से हैंडल कर पाएगी, क्योंकि बानवे में बहुत कुछ बुरा हुआ था उत्तर प्रदेश के अंदर?
देखिए, अभी जो उत्तर प्रदेश का अस्पष्ट नजरिया है, लोग अपने आप को असुरक्षित समझ रहे हैं और निश्चित जिस तरह का भय का वातावरण बना है, रोज हत्या, रोज हत्या, अगर आप मीडिया में रोज सवेरे पेपर पढ़ें, रोज आपको घटनाएं प्रकाश में सामने आ रही हैं। निश्चित पहले कानून व्यवस्था पर यह सरकार चिंता व्यक्त करे, फिर उसके बाद कोई बात नहीं।
वीडियो जर्नलिस्ट जयराम के साथ राहुल डबास, News State, दिल्ली।